जैसा कि अभी हाल ही में आप सभी लोग देख रहे होंगे कि किस तरह से महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है, उनके उनका शोषण हो रहा है। यहाँ तक कि आरोपी खुलेआम घूमते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ उठाने वाला, उनको सज़ा देने वाला कोई नहीं है। इसी से इसी मामले को लेकर एक ऐसा घटना यहाँ पे हुई है LUCKNOW में जहाँ पे एक लड़की को सरेआम बीच सड़क पर कई या फिर एक बार नहीं, ये कई बार लड़की को छेड़ा गया, कुछ दबंगों द्वारा, मनचलों द्वारा छेड़ा गया और उनसे बदतमीज़ी की गई, लेकिन इस लड़की ने इग्नोर किया और लेकिन हद हो गई जब जब उस लड़के ने एक दिन, ये लड़की जॉब कर रही है, वर्कोहॉलिक वुमेन है, और ये ऑफिस से आ रही थी अपने रात बीच रास्ते पर उन मनचलों ने इस लड़की को रोक लिया। रोकने के बाद बदतमीज़ी की और बदतमीज़ी की हद देखिए, उस लड़के ने अपने मतलब हथियार लिए हुए था, तमंचा निकाल के दिखाया और उसको थप्पड़ मारा कि ज़्यादा बोलोगे तो ठोक दूंगा। ये है पुरुषों की ये मानसिकता है ये महिलाओं को लेकर। तो इसी सिलसिले में पीड़िता ने हमको फ़ोन किया, बताया कि ऐसी ऐसी बात है, प्लीज़ आप कोई शासन प्रशासन तक इसकी सुनवाई नहीं कर रहा है, एफआईआर कराई गई है और उसकी गिरफ्तारी तक अब अभी नहीं हुई है और वो मनचला खुलेआम घूम रहा है। वहाँ के जो इंस्पेक्टर इंचार्ज हैं वो बात बोल रहे हैं कि ये जो आपके ऊपर धाराएं लगी हैं, अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि धाराएं क्या-क्या लगी हुई हैं। उस लड़के पर धाराएं लगी हैं तीन सौ चौवन, ठीक है, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार और पाँच सौ छः, ये धाराएं लगी हुई हैं। फिर भी उस लड़के की गिरफ्तारी नहीं है। और इंस्पेक्टर साहब बोल रहे हैं कि अगर आ, कि गिरफ जब वो पकड़ा जाएगा तो तब बताऊंगा, मतलब पकड़ा जाएगा। यहाँ पे पुलिस का कोई काम नहीं है, पुलिस कोई काम नहीं करना चाह रही, जब पकड़ा जाएगा तब। ये बेटी हैं अंजलि और ये उनकी माँ है।
धाराएं में संशोधन हुआ है बोले।
ये माँ है, ये माँ का दर्द आप समझ सकते हैं कि कि किस तरह से बच्चे अगर उनकी लड़, इसीलिए माँ बाप लड़कियों को बाहर भेजने से डरते हैं कि कहीं कोई ऐसा काम ना हो जाए मेरी बच्ची के साथ। लेकिन ये बहादुर लड़की ने उसका डटकर सामना किया। हालांकि इस लड़के ने कई बार कई लोगों के साथ बदतमीजी की है, लेकिन इस लड़की ने इग्नोर नहीं किया, बहादुरी का परिचय दिया और अपनी बात अपने इंसाफ के लिए लड़ रही है। लेकिन अभी तक इसको इंसाफ नहीं मिल रहा है। ये इस समय अभी ज़िला LUCKNOW के काकोरी थाना में इसका मामला भी दर्ज है। तो मैं इन्हीं लड़ इस लड़की लड़ इस लड़की से और पीड़िता माँ पीड़िता की माँ से मैं बात करूँगी और जानूंगी उनकी आखिर समस्याएं क्या है, क्या-क्या दिक्कतें उठानी, कैसे क्या पूरा मामला क्या है। मैं पूरे मामले की आपको तहकीकात कराऊंगी, पूरे मामले क्या क्या है आखिर पूरा मामला। तो अंजलि जी, आप पूरा मामला बताएं, कैसे क्या था।
रोज़ की तरह हम आ रहे थे इस इस लड़के ने मुझे रोज़ की तरह हम आ रहे थे वापस काम से।
थोड़ा तेज़ बोलिए
करीब वही नौ साढ़े आठ बजे मेरा वर्क छूटता है तो मैं आती हूँ। मुझे वहाँ से आने में एक घंटा लग जाता है।
हम्म।
तो जैसे ही मैं टैक्सी से उतरी, ठीक है, ये एक ये लड़का था, इसके साथ दो और लड़के थे। पहले तो उसने जैसे उतरी वहाँ पे उसने मुझे छेड़ने की कोशिश की, जब मैं वहाँ से निकल निकल के, निकल चुकी, ठीक है तो ये आगे आकर एक दुकान है परचून की, वहाँ पे इसने अपनी गाड़ी लगा दी।
हम्म। हम्म।
ठीक है, मैं जब वहाँ से गुजरी तो इसने बहुत ही गंदा कमेंट किया, ठीक है, जो मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ तब मैंने पलट के उसको बोला।
हम्म। हम्म।
जैसे मैंने इसको पलट के बोला वैसे ये लड़का उठा और मुझे ज़ोरदार थप्पड़ मार दिया खींच के, बिना कुछ बात किए ज़ोरदार थप्पड़ मारा और मुझे धक्का दिया। और धक्का देने के बाद बंदूक रखे हुआ था पीछे, कह रहा ज़्यादा बोलेगी मैं तुझे अभी मार दूँगा और मुझे बहुत सारे अपशब्द कहे।
हम्म।
और ये घटना वहाँ हुई जो बहुत सारे लोग भीड़ थी वहाँ पे और किसी ने उस लड़के के खिलाफ़ कुछ नहीं कहा, किसी ने मेरा साथ वहाँ पे नहीं दिया क्योंकि वो लड़का इतना दबंग है, ठीक है, सब उससे डरते हैं। यही घटना एक और हुई, उस लड़के, उसी लड़के ने एक लड़की को भरी घर से निकाल के चौराहे पे मारा, ठीक है।
हम्म।
और भी वहाँ के जितने लोग हैं सब उस लड़के से इसलिए डरते हैं ताकि वो दो दबंग है। वो अपने आप कहता है कि हमारे सांसद के घर के हैं, ठीक है, तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, तो वो ये कहता है। तो और फिर वो मार पीट के मुझे भाग गया। मैंने पुलिस भी बुलाई सब कुछ, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। मैं थाने के चक्कर मैं उसी रात में गई काकोरी थाना, ठीक है, तो इंस्पेक्टर साहब ने मेरी एफआईआर इसलिए नहीं लिखी क्योंकि मैंने उस अप्लीकेशन में सांसद का नाम लिख रखा था। भाई जहाँ जितना मुझे पता था कि वो सांसद के घर का है तो सांसद का नाम ही तो डालेंगे, लेकिन उन्होंने इस वजह से नहीं मेरी एफआईआर लिखी कि हम वो लड़का सांसद के घर का था। और करीब हम लोग डेढ़ दो बजे तक रात में रुके थाने में, लेकिन मेरी एफआईआर नहीं लिखी गई। फिर दूसरे दिन जब मेरी एफआईआर लिखी जाती है तब भी वो कह वो हमको कोई सबूत नहीं देते हैं कि मेरी एफआईआर लिखी गई है, कोई उन्होंने प्रूफ मुझे नहीं दिया। फिर मेडिकल भी उस दिन नहीं हुआ मेरा, ठीक है, मेडिकल भी लगा दिया। तीसरे दिन हमको कॉपी मिलती है तब मेरी एफआईआर दर्ज होती है। वो भी कहते हैं जब हम सुबह मॉर्निंग जाते हैं ग्यारह से बारह बजे, तब वो कहते हैं कि शाम को पाँच बजे आपकी एफआईआर लिखी जाएगी, तब आपको हम फ़ोटो कॉपी देंगे। अभी अब लाइट नहीं आती है, बहुत देर लगता है, ये सारे बहाने हमको बताए गए, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। घटना बाईस तारीख की है, आज हो गया छब्बीस तारीख, किसी ने कोई सुनवाई नहीं करता। उसी का भाई जब हम आ, कल फिर गए ऑफिस जा रहे थे अपने, तो उसी का भाई हमको फिर रोकने की कोशिश करता है, हमको फिर छेड़छाड़ करने की कोशिश करता है। जब हमने ये बात इंस्पेक्टर सर साहब को बताई तो वो कहते हैं कि आप परेशान ना होइए, हम इन लोग को देख लेंगे, ठीक है, ये माम ये लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, आप परेशान मत होइए। वो हमें दिलासा दे रहे हैं, कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। और दूसरी बात कहते हैं कि ये जो धाराएँ लगी हैं मैडम जी, इनमें कुछ संशोधन हुआ है जिसकी वजह से हम उस लड़के की गिरफ्तारी नहीं कर सकते, ठीक है। वो लड़का अभी भी घूम रहा है, फरार घूम रहा है, उसका भाई भी हमें छेड़ने की कोशिश करता है। हद तो अब हो गई जब वो लड़का हमारे घर तक पहुंचाया है, ठीक है। हमारी बहन है, हम हैं, हमारी माँ है, निकलती है, हमको एक हम वर्किंग गर्ल हैं तो रात बिरात हमें निकलना होता है, हम तो अनसेफ हो गए। और जो मेरा साथ दे रहे हैं वो उसने धमकी तक दे रखी है कि अभी लड़की का मामला चल रहा है, ये शांत होगा, जो हमारे साथ एक एक हमारे भाई हैं वो साथ दे रहे हैं, उनको जान से मारने की धमकी दी है।
वो वो वहीं के एरिया पे कह रहे हैं कि अब इस लड़के को हम मार डालेंगे कि उसने मेरा उस दिन साथ दिया, किसी ने नहीं बोला उसने बोला। तो ये सारी घटनाएँ हैं और फिर हम उसी की जिस दिन मेरी घटना हुई तेईस तारीख की सुबह हम जब सांसद विधायक जी के यहाँ गए तो उनका कहना है कि अगर वो छेड़छाड़ करता है तो आप रास्ता क्यों नहीं चेंज कर ली। वो एक लेडी होके एक एक औरत होके एक लड़की औरत होके हमसे कहती हैं कि आप रास्ता चेंज कर लेती, मतलब हम रास्ता चेंज कर ले वो उन्हीं के ख़ानदान का है तो वो कुछ नहीं कर सकती हैं। ये सारी कंडीशन हम तो बहुत परेशान हो चुके हैं, कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। फ़ोन कर कर के सबको परेशान हो गए हैं, लेकिन कोई कार्रवाई यहाँ से लेके वहाँ तक कोई सुनवाई नहीं हो रही है कहीं से भी।
तो देखा आपने, ये है कंडीशन, ये है उत्तर प्रदेश के शासन प्रशासन का कानून। यहाँ पे महिलाएँ ऐसे रहती हैं अनसेफ। अब एक लड़की है, जॉब कर रही है, नौकरी कर रही है, क्या इन मनचलों के डर से वो घर में बैठ जाए? इसका कौन जिम्मेदार होगा अगर इसके इसने आवाज़ नहीं उठाई होती? क्या ये शासन प्रशासन जब तब जागेगा जब इस लड़की के साथ कुछ अनसुनी हो जाएगी, कुछ ऐसा हो जाएगा, कब जागेगा? या कुछ गलत हो जाएगा उन मनचलों द्वारा? वो तो ऐसा करके फरार हो गया, लेकिन उसके दोस्त, भाई और भी खानदान के ऐसे लोग हैं जो इस लड़की को आए दिन परेशान कर रहे हैं, धमकियाँ दे रहे हैं। मतलब 22 तारीख से 22 तारीख से 26 तारीख आज हो गई है, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। ये एफआईआर की नोट है हमारे पास, अभी तक तो कोई कार्रवाई नहीं हुई है। लड़की ने दो दो तीन तीन एप्लीकेशन भी थाने में दिया है। वहाँ की इंस्पेक्टर साहिबा कह रही हैं कि आप रास्ता बदल लीजिए, मतलब एक लड़की काम करना बंद कर दे और ऑफिस जाना बंद कर दे, आप रास्ता बदल लीजिए। अंजलि गौतम के ऊपर आए दिन अत्याचार होता है, उनका रेप होता है, उनको प्रताड़ित किया जाता है जात के नाम पर, कहीं कहीं उनको शारीरिक शोषण होता है, कहीं उनका मानसिक शोषण होता है, लेकिन अगर वो आवाज़ उठाती है तो उनका इंसाफ नहीं मिलता है। अब सवाल ये उठता है कि इस लड़की के सेफ्टी के लिए क्या शासन प्रशासन कोई कदम उठाएगा आगे? अब इस लड़की ने अगर एफआईआर उनके खिलाफ किया है तो वो लोग अपने पावर का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे और कर भी रहे हैं। इसके लिए इनके परिवार पर पूरा उन लोग इनके परिवार को धमकी दे रहे हैं। कभी इनकी छोटी बहन के लिए माँ बाप इनके बाहर निकलते जाते हैं, इनका छोटा भाई है, उनको भी मारने की धमकी दी जा रही है। मतलब पूरी तरह से इस लड़की ने अगर अपने खिलाफ आवाज़ उठाई है तो ये अब ये पूरी फैमिली अनसेफ हो गई है और इन मनचलों के लिए कोई कानून, कोई कार्रवाई कुछ नहीं है और खुलेआम दबंगी कर दबंगई कर रहे हैं ये।
खुलेआम गुंडागर्दी कर रहे हैं कि इनका कोई नहीं बिगाड़ सकता, इनकी पावर है।
विधायक खुद कहती है कि रास्ता बदल लो।
मतलब विधा रा, लड़की रास्ता बदल ले, लेकिन ये अपने मनचले अपने कारनामे नहीं बदलेंगे। ये आए दिन हर लड़कियों के ऐसे अत्याचार करते रहेंगे, ऐसे लड़कियों को छेड़ते रहेंगे। इनके मंसूबे और बढ़ गए हैं। कौन अंकुश लगाएगा? शासन प्रशासन अगर काड़ी कड़ी कार्रवाई नहीं करेगा, पावर को दिखाकर वो लोग अपने आप को बचा रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। इन लड़की का कहना है कि अगर हमें इंसाफ नहीं मिलता है तो हमें ऊपर तक भी जाना होगा। तो अब ये ऊपर जाने की बात इतनी बड़ी है कि अगर ज़रूर ज़ाहिर सी बात है कि यहाँ के जो काकोरी थाना में यहाँ पे जो बैठे हुए हैं, ज़रूर यहाँ पे कुछ ढिलाई हुई है तभी लड़की ऊपर जाने की बात कर रही है। तो अभी तक आप लोगों ने अगर यहाँ पे इतने दिन से कोई कार्रवाई नहीं हो रही है तो एसएसपी से या कभी कांटेक्ट करने की कोशिश की?
ये लोग हमें केवल दिलासा दे रहे हैं कि आप परेशान ना होइए कि हो जाएगा, उस पर कार्रवाई हो जाएगी, पर ये लोग कुछ कर नहीं रहे हैं। अब जब हम पूरी तरीके से परेशान हो गए हैं कि ये लोग कुछ अब घटना इतने दिन की हो गई है, तब हमने सोचा कि हम जाएँगे उनके भी पास, उनके पास भी लेके जाएँगे, उनको भी बात बताएँगे ताकि वो हमारी हम हमारे हमको इंसाफ दिलाएँ और उस लड़के को गिरफ़्तार करवाएँ। वो अभी भी खुला घूम रहा है।
तो पीड़िताओं का कहना यही है कि इस उन मनचलों को जल्द से जल्द गिरफ्तारी की जाए और उनको सेफ्टी के लिए कुछ ऐसा आगे कदम उठाया जाए ताकि ये इनके साथ आगे उनके द्वारा ना किया जाए और ये सेफ़ रहे, इनके परिवार सेफ़ रहे। इसी के साथ।